BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। बीते रात्रि चोरी हुई है। उक्त मामले को लेकर पीड़ित व्यक्ति ने आवेदन बेलदौर थाना अध्यक्ष को दिया, न्याय की गुहार लगाया है। मालूम हो कि बेलदौर थाना क्षेत्र के कंजरी पंचायत अंतर्गत गवास बाना मोर हटिया निवासी प्रदीप सिंह के पुत्र रूपेश कुमार ने बेलदौर थाना अध्यक्ष को आवेदन दिया है। सूचक ने बताया कि बीते रात्रि करीब 1 बजे चार अज्ञात युवक हथियार के साथ मेरे घर में घुसकर मुझे बंधक बनाकर घर के रखे कीमती सामग्री चोरी कर लिया। सूचक का परिजन गांव में ही हो रहे रामधुनी यज्ञ को देखने के लिए गए थे। वही अकेला पाकर चोरों ने घर में प्रवेश कर हथियार दिखाकर बक्सा और गोदरेज का चाबी ले लिया। बक्सा एवं गोदरेज में रखे आभूषण सोना करीब 6 भरी, चांदी करीब 25 भर, एलसीडी एक, लैपटॉप 20 पीस साड़ी एवं मोबाइल जिस नम, जिसका नंबर 6287314105 के साथ साथ एक बोरा आलू लेकर चले गए। वही सूचक के द्वारा शोरगुल मचाने के दौरान ग्रामीणों की भीड़ इकट्ठा हो गया तो हाथ पैर खोला। उक्त घटना बीते रात्रि घटी है। वहीं नगर पंचायत अवस्थित पेट्रोल पंप के निकट अंजनी चौधरी अपने घर का निर्माण कर रहे थे। बीते रात्रि चोरों ने करीब 20 हजार की संपत्ति लेकर फरार हो गया। उस संबंध में थानाध्यक्ष पंकज प्रकाश ने बताया कि सूचक के द्वारा आवेदन दिया गया है, अपने अधीनस्थ कर्मी से मामले को छानबीन करवा रहे हैं। बेलदौर से नैयर आलम की रिपोर्ट।